कृशी कानुनों की विरोध में शनिवार को देश भर में किसान संगठरों ने चका जाम किया, इसी कड़ी में शिमला के विक्टी टनल पर किसान सभा सिर्टू और अन्यसंगठ्नों ने मिलकर कृशी कानुनों को वापिस लेने के लिए किन्र सरकार पर दबाव बनाया और धन प्रदर्शन के साथ ही चका जाम किया हिमाचल किसान सभा के अध्यक्ष कुलीब तावर ने बताया कि आज किसानों द्वारा पुरे भारत में चका जाम किया गया है हिमाचल में भी लाहुल सपीती को छोड़कर अन्यसभी जीलों में चका जाम किया गया जब तक किसान देने की बात कही थी लेकिन आज तक कोई ऐसा कदम नहीं उठाया गया है उन्होंने कहा कि बड़े कारूबारियों को ला पहुंचाने के लिए केंडर सरकार देश के अन्यदाताओं के साथ मज़ा कर रही है सरकार इस आंदोलन को अमीर किसानों का आंदोलन कहकर दूसरी दिशा में बढ़काने का प्रयास कर रही है जब तक सरकार इन कानूनों को वापिस नहीं लेती है तब तक ये आंदोलन जारी रहेंगे केंडरी सरकार ने जो तीन काले कानून जो पास किये हैं और उसके इलावा जो उनके किसानों के हमारी एक मुख्य मांग है कि नियुन्तम समर्थियन मुल्य को लीगलाइज किया जाए मगर ये बड़े दुख की बात है कि श्री श्री नरिंदर सिंग तोमर जी हमारे जो क्रिशी और किसान कल्यान मंत्री है उन्होंने संसद में ब्यान दिया कि ये जो अंदोलन है ये सीमित केवल ये पंजाब तक है और एक राज्य तक है आज शायद इस संकेतिक चक्का जाम से पुरे देश के अंदर सरकार को पता लगेगा कि ये भारत वर्ष में कश्बीर से कन्या कमारी तक के अंदोलन है और ये गुजनात से लेकर और त्रिपूरा तक के अंदोलन है आज हमाचल परदेश में लाहुच वितीच हाँ बहुत हिमपात हुआ है वहाँ पर वैसे ही चक्का जाम है बाकि हर जिला के अंदर 20 जगा से ज़्यादा ये चक्का जाम किया गया है जो हमारे राष्ट्री मुद्दे हैं वो तो बहुत महत्व पुर्ण है उसके लिए हमाचल का किसान और किसान सबास अगर्शरत है मगर हमाचल में हमारे जो अपनी भी समस्याएं है यहां पर ज़्यादा जो किसान है वो सबजी है फल है और जो दूद है शेहंद है उन उसका उत्पादन करती है उसके लिए भी जो आप आने वाले समय में पूरे हमाचल पर देश में ये किसान अंदोनन को बिल्ट अप किया जाएगा कि जो हमारी सबजी हैं फल है उस पर अधारे तो द्योग लगाए जाएं उनके लिए प्रियापत मातरा में सीए स्टोरेज की फैसिलिटीज की जाए और जो हमारा सर प्लस मार्की टेबल है उसके लिए नियूनुतम समर्थन मुल्य दिया जाए